Air chief marshal Vivek Ram Chaudhari Omkareshwar पहुंचे, जहां उन्होंने परिवार के साथ बाबा Omkareshwar की पूजा अर्चना की।
ये मुख्य ज्योतिर्लिंग Omkareshwar है।
Chief marshal Vivek Ram Chaudhari Omkareshwar पहुंचे, जहां उन्होंने परिवार के साथ बाबा Omkareshwar की विधि विधान से पूजा अर्चना की है। गर्भगृह में जाकर उनका परिवार भी मौजूद था, पंडित पुजारी वहां पर मौजूद थे। Air chief marshal Vivek Ram Chaudhari अपने परिवार के साथ भोलेनाथ के दर्शन करने के लिए पहुंचे Omkareshwar ज्योतिर्लिंग, जहां उन्होंने परिवार के साथ बाबा Omkareshwar की विधि विधान से पूजा अर्चना की। अब बात खरगोन की, जहां चोरल नदी में एक अजगर मछली पकड़ने के जाल में अचानक से फंस गया। ग्रामीणों ने इसकी तत्काल सूचना वन विभाग को दी। अजगर मछली खाने के चक्कर में मछली पकड़ने के जाल में फंस गया था। सूचना के बाद वन विभाग की टीम वन्य प्राणी अभिरक्षक टोनी शर्मा मौके पर पहुंचे और आधे घंटे की मशक्कत के बाद अजगर को जाल से बाहर निकाला गया। तो मछली पकड़ने के जाल में एक अजगर फंस गया और ग्रामीणों ने इसकी सूचना वन विभाग को दी। वन विभाग की तरफ से आते हैं टोनी शर्मा, वन्य प्राणी अभिरक्षक, और आधे घंटे की कड़ी मशक्कत के बाद अजगर का रेस्क्यू करते हैं, जाल से उसको बाहर निकालते हैं। मछली पकड़ने के जाल में अजगर फंस गया था। मछली खाने के चक्कर में वो जाल में चला गया और अचानक से जाल में फंस गया विशालकाय अजगर। वहीं इंदौर में कैफे में निकला छह फीट का कोबरा। कोबरा देखकर दहशत में आ गए लोग। स्नेक कैचर ने इस सांप का रेस्क्यू किया। रेस्क्यू के दौरान फन उठाकर फुफकारता हुआ कोबरा नजर आया। कोबरा को जंगल में छोड़ा गया। तो कोबरा को जंगल में छोड़ा है। स्नैक कैचर को वहां पर बुलाया गया। स्नैक कैचर ने कोबरा को पकड़कर जंगल में छोड़ दिया। और आइए अब देखेंगे टॉप ट्वेंटी।